दोस्तों interpersonal communication जो होती है वो दो लोगों के बीच में जो बातचीत होती है, यानी दो लोग जब आपस में बात कर रहे होते हैं उसे हम interpersonal communication बोलते हैं दोस्तों। और interpersonal communication जो होती है दोस्तों फेस टू फेस होती है, यानी आप आमने सामने हम बात कर रहे होते हैं और इसमें किसी भी प्रकार का हम टूल का यूज़ नहीं करते। तो इस कम इस तरह की जो कम्युनिकेशन है यानी बातचीत है उसे हम interpersonal communication बोलेंगे। और ये जो कम्युनिकेशन होती है दोस्तों इनमें हम वर्ड्स यानी शब्दों का और जेस्चर का यूज़ करते हैं। जेस्चर यानी कि दोस्तों अपने इशारों के माध्यम से हम अपनी बात दूसरे तक पहुंचाते हैं, यानी अंदर की जो फीलिंग्स है हमारी या कोई भी इंफॉर्मेशन हम दूसरे के साथ शेयर करना चाह रहे हैं उसे हम वर्ड्स या जेस्चर के ज़रिए बताते हैं। और इस तरह की जो कम्युनिकेशन होती है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा पर्सनल, डायरेक्ट और इंटीमेट होती है। तो ये है interpersonal communication जिसमें दो व्यक्ति आपस में आमने-सामने बात करते हैं।